सुप्रभात, नमस्कार, स्वागत है आप सभी का। आप देख रहे हैं सुबह नौ बजे, मैं हूँ प्रीति सिंह। शुरुआत करेंगे मुख्य समाचारों के साथ। जम्मू कश्मीर में सुरक्षा बलों को बड़ी कामयाबी, श्रीनगर में मुठभेड़ में तीन आतंकी ढेर, एक पुलिसकर्मी शहीद, सर्च ऑपरेशन जारी। बारहवीं एशिया यूरोप बैठक में भाग लेने के लिए तीन दिवसीय यात्रा पर आज ब्रसेल्स रवाना होंगे उपराष्ट्रपति। पद संभालने के बाद पहली बहुपक्षीय वार्ता, व्यापार, निवेश, सतत विकास, जलवायु परिवर्तन, आतंकवाद और समुद्री सुरक्षा जैसे मुद्दों पर होगी चर्चा। सुप्रीम कोर्ट के फैसले के बाद आज पहली बार खुलेगा सबरीमाला का द्वार। 10 से 50 साल उम्र की महिलाओं को पूजा से रोकने के लिए विरोध प्रदर्शन के बाद टिकाला और बम, पंपा बेस कैंप में सुरक्षा के पुख्ता बंदोबस्त। राज्य सरकार का श्रद्धालुओं को पूरी सुरक्षा मुहैया कराने का भरोसा। आयुष्मान भारत से स्वास्थ्य और बीमा के क्षेत्र में बढ़े रोजगार के मौके। प्रधानमंत्री जन आरोग्य योजना के सीईओ इंदुभूषण ने 10 लाख रोजगार पैदा होने की जताई उम्मीद। कहा, योजना से सार्वजनिक और निजी दोनों क्षेत्रों में हेल्थ केयर की गुणवत्ता में होगा सुधार। बाल यौन उत्पीड़न मामलों में शिकायत की समय सीमा होगी खत्म। कानून मंत्रालय ने महिला और बाल विकास मंत्रालय के प्रस्ताव पर जताई सहमति। फिलहाल यौन उत्पीड़न की घटना की सूचना तीन वर्ष के अंदर देना जरूरी। जम्मू कश्मीर में सुरक्षा बलों को बड़ी कामयाबी मिली है। श्रीनगर के फतेह कदल में सुरक्षा बलों ने मुठभेड़ में आज तीन आतंकवादियों को मार गिराया। हालाँकि अभियान में जम्मू कश्मीर पुलिस का एक जवान भी शहीद हो गया। फिलहाल सुरक्षा बलों का इलाके में सर्च ऑपरेशन जारी है। सूचना मिलने के बाद सुरक्षा बलों और पुलिस ने इलाके में साझा तलाशी अभियान चलाया था। आतंकियों ने खुद को घिरता देखकर सेना के जवानों पर फायरिंग शुरू कर दी। जवाबी कार्रवाई में सुरक्षा बलों ने भी गोलीबारी की और आतंकवादियों को मार गिराया।
We had a specific information इस घर में हमें जब हमने कॉर्डन किया रिटायर वहाँ से फायर आया, उसमें we probably have lost our one of our boys and a number of paramilitary जो हमारी सीआरपीएफ है प्लस जेकेपी के कुछ इंजर्ड भी हैं। एज ऑफ now हमारे पास जो इन्फॉर्मेशन है थ्री वी हैव एलिमिनेटेड जिनकी आइडेंटिटी हम एसरटेन कर रहे हैं and we'll give it to you at appropriate time और आपको इसमें एक प्रॉपर ब्रीफिंग भी आफ्टर सम टाइम हो जाएगी।
उपराष्ट्रपति एम वेंकैया नायडू बारहवीं एशिया यूरोप बैठक में भाग लेने के लिए आज दोपहर करीब तीन बजे बेल्जियम की तीन दिवसीय यात्रा पर रवाना होंगे। पदभार संभालने के बाद ये उपराष्ट्रपति की पहली बहुपक्षीय वार्ता होगी। एम वेंकैया नायडू ब्रसेल्स में 18 और 19 अक्टूबर को होने वाले सम्मेलन में भारतीय प्रतिनिधिमंडल का नेतृत्व करेंगे। ये द्विवार्षिक सम्मेलन व्यापार, निवेश, सुरक्षा और पर्यटन के क्षेत्रों में एशिया और यूरोप के बीच वार्ता और सहयोग का सर्वोच्च मंच है। इस साल सम्मेलन की थीम है global partners for global challenges. सम्मेलन का आयोजन यूरोपियन यूनियन ने किया है। इसकी अध्यक्षता यूरोपीय काउंसिल के प्रेसिडेंट करेंगे। सम्मेलन में इक्यावन देशों के राष्ट्राध्यक्षों के शामिल होने की उम्मीद है। इस बार के एजेंडे में व्यापार और निवेश, सतत विकास, जलवायु परिवर्तन, आतंकवाद, प्रवासन, समुद्री सुरक्षा और साइबर स्पेस जैसे मुद्दे प्रमुख हैं। उद्घाटन सत्र के अलावा उपराष्ट्रपति एम वेंकैया नायडू पूर्ण सत्र में शामिल होंगे। साथ ही वो विभिन्न मुद्दों पर सदस्य देशों के साथ अपने विचार साझा करेंगे। इसके अलावा उपराष्ट्रपति का बेल्जियम के किंग से भी मुलाकात का कार्यक्रम है। इसके इतर उपराष्ट्रपति ऑस्ट्रिया, पुर्तगाल, स्विट्जरलैंड समेत कई दूसरे देशों के साथ द्विपक्षीय वार्ता भी करेंगे। 20 अक्टूबर को उपराष्ट्रपति भारतीय समुदाय को संबोधित करेंगे। उपराष्ट्रपति यहाँ राष्ट्रपिता महात्मा गांधी की प्रतिमा पर पुष्प अर्पित करेंगे। उपराष्ट्रपति एम वेंकैया नायडू ने कहा है कि टैक्स का पाई पाई चुकाना हर कंपनी का लक्ष्य होना चाहिए। वो कल उद्योग संगठन एसोचैम के सालाना बैठक को संबोधित कर रहे थे। उन्होंने कहा कि कंपनियों को भ्रष्टाचार, घूसखोरी और धोखाधड़ी के खिलाफ जीरो टॉलरेंस की नीति अपनानी चाहिए।
उपराष्ट्रपति एम वेंकैया नायडू ने उद्योग संगठन एसोचैम की अट्ठानवीं सालाना बैठक में कॉरपोरेट गवर्नेंस को बढ़ावा देने पर जोर दिया। उन्होंने कहा कि हर कंपनी को कॉरपोरेट गवर्नेंस के साथ ईमानदारी से अपने हिस्से का टैक्स चुकाना चाहिए और कॉरपोरेट सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी को पूरा करना चाहिए। उन्होंने कहा कि कंपनियों को ऐसा माहौल बनाना चाहिए जहां विसल ब्लोअर बिना किसी डर के गलत चीजों को सामने ला सकें।
The, when you implement reforms, when the business is growing and the economy is becoming strong, you need to also follow it up with ethical governance and ethical behavior. Ethical behavior has to be promoted by individual as well as organizations by adopting zero tolerance towards corruption, bribery and frauds. Organizations should also create an environment for whistleblowers to report any wrongdoing without any fear. Total tax compliance should be the motto of every corporate, and bodies like ASSOCHAM should sensitize its members on this aspect so that you can have peaceful mind and peaceful sleep. Clean, you have clean money, then you'll have clean sweep.
Otherwise,
उपराष्ट्रपति ने कहा कि कड़े सुधारों को लागू करने में शुरुआत में दिक्कत होती है। उन्होंने कहा कि जीएसटी और नोटबंदी के साथ भी ऐसा ही हुआ। उन्होंने ये भी कहा कि इन सुधारों से लंबे समय में होने वाले फायदों को ध्यान में रखा जाना चाहिए।
you want to reform or uh, with this uh, uh, counterfeit currency, with this terrorist operating, with this money, people not paying tax and all. What is the result at the end of it? Today, your income tax uh, returns have gone up considerably. Considerably. Nobody can deny that fact. It has gone up by lakhs.
उपराष्ट्रपति ने कहा कि भारत में बड़े पैमाने पर आर्थिक और सामाजिक परिवर्तन हो रहा है।
Rates have come down. Yes, thank you very much. Namaskar, Jai Hind.
भारत साल 2025 तक 5 ट्रिलियन डॉलर की अर्थव्यवस्था बनने के लिए प्रतिबद्ध है। कृति मिश्रा, Rajya Sabha TV.
केंद्रीय वित्त मंत्री अरुण जेटली ने कहा है कि देश में विकास दर की रफ्तार को बनाए रखने और असरदार फैसले लेने के लिए एक मजबूत और निर्णायक सरकार का होना जरूरी है। उन्होंने ये भी कहा कि अर्थव्यवस्था की तेज गति से विस्तार की बदौलत भारत को गरीबी से छुटकारा दिलाया जा सकता है। साथ ही इसकी मदद से भारत के लिए एक विकसित राष्ट्र बनने की राह भी आसान होगी।
भारत को अगर तेज रफ्तार के साथ आगे बढ़ते रहना है और देश में बेहतर ढांचागत सुविधाओं के लक्ष्य को हासिल करना है तो केंद्र में मजबूत और निर्णायक नेतृत्व का होना जरूरी है। केंद्रीय वित्त मंत्री अरुण जेटली ने मंगलवार को उद्योग मंडल एसोचैम की अट्ठानवीं सालाना बैठक को संबोधित करते हुए ये बात कही। उन्होंने कहा कि कर्ज तले दबी infrastructure leasing and financial services company के संकट से निपटने के लिए मौजूदा सरकार ने हालात को बखूबी संभाला।
Path of high growth trajectory is to continue. If this goal of higher growth, higher revenues, and higher resources for the weaker and poor, better infrastructure in India, more townships in India, if this object is to be achieved, what does India need? India needs a decisive and a strong leadership at the center.
Arun Jaitley ने एसोचैम की अट्ठानवीं सालाना बैठक को वीडियो कॉन्फ्रेंस के जरिए संबोधित किया। अपने संबोधन में उन्होंने देश के सामने मौजूद चुनौतियों का जिक्र किया। वित्त मंत्री ने कहा कि कच्चे तेल के बाजार में भारत एक बड़ा खरीदार है और अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर इसके दाम बढ़ने से देश की अर्थव्यवस्था पर भी असर पड़ता है। उन्होंने कहा कि हमें खुद को इतना सक्षम करना होगा ताकि ऐसी स्थितियों का मजबूती से सामना किया जा सके।
Most of our oil comes through imports. And therefore, the global oil prices, which have risen on account of the artificial shortages which have been created, adversely impact us. And therefore, we have to face that challenge by making our economy so resilient itself that we have a capacity to bear that challenge itself.
केंद्रीय वित्त मंत्री अरुण जेटली ने सरकार के समक्ष राजनीतिक चुनौतियों पर भी बात की।
अरुण जेटली ने कहा कि देश की जनता भ्रष्टाचार को पूरी तरह से खत्म करना चाहती है और मौजूदा सरकार ने इस दिशा में कई कदम उठाए हैं। उन्होंने कहा कि नोटबंदी, जीएसटी, चुनावी बॉन्ड और बैंक डिफॉल्टरों से निपटने के लिए लाया गया कानून, दिवालियापन और दिवालियापन संहिता सरकार की इन्हीं कोशिशों का हिस्सा है। कृति मिश्रा, Rajya Sabha TV.
विमानन क्षेत्र में विकास को बढ़ावा देने के लिए सरकार एक रोड मैप तैयार कर रही है, जिसके तहत भारत में हवाई जहाज निर्माण के काम को बढ़ावा दिया जाएगा। नागरिक उड्डयन मंत्री सुरेश प्रभु ने कल इस बारे में जानकारी दी। उन्होंने कहा कि विमानन क्षेत्र में विकास को बढ़ावा देने के लिए बाजार की मांग और आपूर्ति के बीच जो अंतर है उसे खत्म किया जाना जरूरी है और इसके लिए सरकार विमानन क्षेत्र में विनिर्माण क्षमताओं को प्रोत्साहित करेगी।
We'll have 100 new airports in the next 15 years with an investment of $65 billion, more or less by private sector participation. But along with that, the growth in aviation would need at least 1,000 aeroplanes to be bought by India. Now, if we just continue to buy it, probably over a period of time will result into the largest importer of aeroplanes. So we are prepared, preparing a plan for a roadmap for manufacturing of aircrafts in India.
Ayushman Bharat प्रधानमंत्री जन आरोग्य योजना से स्वास्थ्य और बीमा क्षेत्र में 10 लाख नौकरियों का सृजन होगा। ये बात प्रधानमंत्री जन आरोग्य योजना के सीईओ इंदु भूषण ने एसोचैम की सालाना बैठक के दौरान कही। उन्होंने कहा कि इस योजना से सार्वजनिक और निजी दोनों क्षेत्रों में हेल्थ केयर की गुणवत्ता में सुधार होगा। साथ ही कहा कि ये योजना काफी रोजगार के अवसर पैदा करेगी, जिससे स्वास्थ्य और इंश्योरेंस क्षेत्र में 10 लाख नई नौकरियों का सृजन होगा। उनके मुताबिक दूसरे उभरते हुए अर्थव्यवस्थाओं के मुकाबले भारत का स्वास्थ्य क्षेत्र में बहुत अधिक खर्च करता है और साथ ही कहा कि देश के 6 करोड़ लोग अपने स्वास्थ्य में क्षमता से अधिक निवेश करके गरीबी में चले जाते हैं। क्षमता से अधिक निवेश देश के स्वास्थ्य क्षेत्र के निवेश का दो तिहाई है। साथ ही देश के गरीब स्वास्थ्य संबंधित सेवाओं का इस्तेमाल कम करते हैं। सरकार ने सामान्य भविष्य निधि यानी जीपीएफ और अन्य संबंधित योजनाओं की ब्याज दर में इजाफा किया है। ये फैसला अक्टूबर दिसंबर तिमाही के लिए लागू होगा। केंद्र सरकार के फैसले के मुताबिक मौजूदा वित्त वर्ष की अक्टूबर दिसंबर तिमाही के लिए सामान्य भविष्य निधि और इसके जैसी अन्य योजनाओं पर ब्याज दर में शून्य दशमलव चार फीसदी की बढ़ोतरी की गई है। आर्थिक मामलों के विभाग की तरफ से जारी अधिसूचना के मुताबिक इन योजनाओं पर अब आठ फीसदी के हिसाब से ब्याज मिलेगा। नई ब्याज दर केंद्र सरकार के कर्मचारियों, रेलवे और सुरक्षा बलों के प्रोविडेंट फंडों पर भी लागू होगी। पिछले महीने सरकार ने ऐलान किया था कि अगली तिमाही यानी अक्टूबर दिसंबर के लिए एनएससी और पीपीएफ समेत छोटी ब्याज बचत पर ब्याज दर को बढ़ाया जाएगा। इससे पिछली तिमाही यानी जुलाई से सितंबर में जनरल प्रोविडेंट फंड जीपीएफ पर ब्याज दर सात दशमलव छह फीसदी था।
बच्चों के साथ होने वाले यौन दुर्व्यवहार के मामलों में रिपोर्ट दर्ज कराने की समय सीमा हटाने के प्रस्ताव का कानून मंत्रालय ने समर्थन किया है। महिला और बाल कल्याण मंत्रालय ने कल ये जानकारी दी। महिला और बाल विकास मंत्री मेनका गांधी ने तीन अक्टूबर को कानून मंत्री रविशंकर प्रसाद को पत्र लिखकर बचपन में हुए यौन उत्पीड़न की शिकायत दर्ज कराने की समय सीमा को हटाने का आग्रह किया था ताकि लोग 10-15 साल बाद भी ऐसे मामलों की शिकायत दर्ज करा सकें। उन्होंने कहा कि अक्सर ऐसे मामलों में जिस समय अपराध होता है उस समय शिकायत दर्ज नहीं कराई जाती है। अपराध करने वाला पीड़ित के परिवार का या फिर कोई करीबी होता है। उन्होंने एक अध्ययन का हवाला देते हुए कहा कि इस तरह के पीड़ित व्यक्ति लंबे समय तक मानसिक आघात से जूझते रहते हैं। सुप्रीम कोर्ट के फैसले के बाद पहली बार केरल के प्रसिद्ध सबरीमाला मंदिर के कपाट आज पारंपरिक पूजा के लिए खुल रहे हैं। हालाँकि विरोध प्रदर्शन और तनाव को देखते हुए प्रशासन ने मंदिर परिसर के बाहर सुरक्षा के पुख्ता बंदोबस्त किए हैं। बड़ी तादाद में महिला पुलिसकर्मियों को भी तैनात किया गया है। सुप्रीम कोर्ट के फैसले के बाद भगवान अयप्पा के दरवाजे महिलाओं के लिए खुलने को लेकर सियासी संग्राम और विरोध प्रदर्शन को देखते हुए प्रशासन पूरी सतर्कता बरत रहा है। केरल के अलग अलग हिस्सों में अदालत के फैसले को लेकर विरोध प्रदर्शन हो रहे हैं। कल कई समूह, जिनमें बुजुर्ग महिलाएँ भी शामिल थीं, नीलाकल बेस कैंप के पास कारें, बसें और टैक्सियों को रोक रहे थे। इन लोगों की कोशिश है कि 10 से 50 साल की किसी भी बच्ची या महिला को मंदिर परिसर में पूजा के लिए प्रवेश नहीं करने दिया जाए। मामले को सुलझाने के लिए कल त्रावणकोर देवस्वम बोर्ड यानी टीडीबी के अंतिम प्रयास उसके बेकार रहे, जहाँ पंडालम शाही परिवार और अन्य पक्षकार बैठक बीच में ही छोड़कर चले गए।
Everyone, the agitation is going on. They are opposing those who are below 50 and above 10. So they are stopping each and every vehicle, including our vehicle, and they are threatening the women below 15 and above 10, and they are not letting to any woman to go from uh, after this reason. No, it's safe, but the thing is, due to that restriction and this uh, protest against that verdict of the Supreme Court, they are not allowing them to go.
അതിന്റെ മുൻപന്തിയിൽ നിന്നിട്ടുണ്ട്.
मुख्यमंत्री विजयन पहले ही साफ कर चुके हैं कि राज्य सरकार इस मामले पर पुनर्विचार के लिए सुप्रीम कोर्ट में कोई याचिका दाखिल नहीं करेगी। उन्होंने भरोसा दिलाया है कि जो भी सबरीमाला मंदिर प्रार्थना करने जाएगा उसकी रक्षा की जाएगी। सुप्रीम कोर्ट ने 28 सितंबर को 10 से 50 साल उम्र की महिलाओं को सबरीमाला मंदिर में जाने की अनुमति प्रदान की थी। मिजोरम विधानसभा चुनाव को लेकर बीजेपी ने कमर कस ली है। बीजेपी अध्यक्ष अमित शाह आज यहां चुनाव प्रचार अभियान की शुरुआत करेंगे। अमित शाह आज आइजॉल पहुंचेंगे, जहां वो बूथ कार्यकर्ताओं को संबोधित करेंगे। आइजॉल में प्रदेश बीजेपी अध्यक्ष के साथ ही स्थानीय नेताओं के साथ बैठक करेंगे और आगे की रणनीति पर विचार विमर्श करेंगे। मिजोरम में 28 नवंबर को चुनाव होना है।
गोवा में बीजेपी की गठबंधन सहयोगी गोवा फॉरवर्ड पार्टी और महाराष्ट्रवादी गोमांतक पार्टी के नेता आज दिल्ली में बीजेपी अध्यक्ष अमित शाह से मिलने वाले हैं, जिसमें राज्य के मौजूदा राजनीतिक हालात पर चर्चा की संभावना है। इससे पहले कल कांग्रेस के दो विधायक सुभाष शिरोडकर और दयानंद सोपटे कल बीजेपी में शामिल हो गए। दोनों विधायकों ने गोवा विधानसभा से इस्तीफा भी दे दिया है। इससे पहले दोनों विधायकों ने कल दिल्ली में बीजेपी अध्यक्ष अमित शाह से मुलाकात की। इन दोनों विधायकों के इस्तीफे से गोवा के 40 सदस्यों वाली विधानसभा में विधायकों की संख्या घटकर 38 रह जाएगी। इससे कांग्रेस की उन कोशिशों को धक्का लगेगा जिसके तहत वो गोवा में अपनी सरकार बनाने की कोशिश कर रही थी। गोवा में फिलहाल बीजेपी की अगुवाई वाली गठबंधन सरकार है। विधानसभा में बीजेपी के 14 विधायक हैं। अब तक कांग्रेस 16 विधायकों के साथ सबसे बड़ी पार्टी थी, लेकिन अब उसके विधायकों की संख्या भी घटकर 14 पर आ गई है।
मुख्यमंत्री श्री मनोहर पर्रिकर जी के हाथ मजबूत करें और आगे आने वाले दिनों में गोवा में और मजबूत और जनता के प्रति संवेदना और विकास की भावना से काम करने वाली सरकार को आगे बल दें।
केंद्रीय सतर्कता आयोग यानी सीवीसी ने बैंक धोखाधड़ी के 100 सबसे बड़े मामलों पर रिपोर्ट की है। पहली बार तैयार इस तरह की रिपोर्ट को आरबीआई, ईडी और सीबीआई के साथ ही साझा किया गया है। सतर्कता आयुक्त टीएम भसीन ने कल ये जानकारी दी। इसमें बैंक धोखाधड़ी की वजहों की पड़ताल की गई है, जिसमें ज्वेलरी, एविएशन, मैन्युफैक्चरिंग जैसे तेरह क्षेत्र शामिल हैं। जिन चीजों की पड़ताल की गई है उनमें कर्ज देने के तरीकों, कर्ज के प्रकार और कर्ज देने की प्रक्रिया में कमी वगैरह शामिल है। साथ ही सीवीसी ने बैंकिंग धोखाधड़ी रोकने के लिए उपाय भी सुझाए हैं। रिपोर्ट कॉरपोरेट कार्य मंत्रालय के साथ भी साझा की गई है। आरबीआई ने भी आयोग को बताया है कि रिपोर्ट बहुत उपयोगी है और इससे जोखिम कम करने में मदद मिलेगी। बैंकों का 40 करोड़ रुपए का कर्ज लेकर भागे उद्योगपति विनय मित्तल को इंडोनेशिया से इस महीने भारत प्रत्यर्पित किया गया है। विनय मित्तल का नाम आर्थिक अपराधियों वाली सरकार की सूची में शामिल है। उनके खिलाफ बैंक धोखाधड़ी के सात मामले दर्ज हैं। कॉरपोरेशन बैंक और पंजाब नेशनल बैंक के अनुरोध पर सीबीआई ने विनय मित्तल के खिलाफ मामला दर्ज किया था। कोर्ट ने विनय मित्तल को भगोड़ा घोषित कर रखा था और उसके खिलाफ रेड कॉर्नर नोटिस भी जारी था। पिछले साल जनवरी में इंडोनेशिया पुलिस ने विनय मित्तल को गिरफ्तार किया था। वहीं छियालीस लाख रुपए के बैंक धोखाधड़ी मामले में बहरीन से मोहम्मद याह्या को प्रत्यर्पित कराया गया है। पेट्रोलियम मंत्री धर्मेंद्र प्रधान ने कहा है कि देश में पेट्रोल, डीजल या कच्चे तेल की कोई कमी नहीं है। दिल्ली में इंडिया एनर्जी फोरम में उन्होंने कहा कि वैश्विक अस्थिरता के कारणों और मार्केट सेंटिमेंट्स की वजह से तेल की कीमतें बढ़ी हैं। उन्होंने ये भी बताया कि एशियाई देशों ने ओपेक के सामने ये दबाव बनाया है कि एशियाई देशों पर लगने वाले एशियन प्रीमियम शुल्क को हटाया जाए।
पेट्रोल और डीजल की बढ़ी कीमतों के बीच पेट्रोलियम मंत्री धर्मेंद्र प्रधान ने कहा कि ईरान पर अमेरिकी पाबंदियों का भारत पर असर नहीं होगा। उन्होंने मंगलवार को कहा कि कच्चे तेल की आपूर्ति में कोई कमी नहीं है, लेकिन मार्केट सेंटिमेंट्स के चलते कीमतों में इजाफा हो रहा है।
Availability is not the issue. Due to geopolitical challenges, there is a sentimental issue. Everybody, the OPEC is, Secretary General OPEC is right. Everybody has to ensure for a market stability. This is beneficial for consuming country. This is equally beneficial for producing country.
India energy forum के कार्यक्रम में उन्होंने कहा कि तेल उत्पादक देशों के संगठन ओपेक की ओर से एशियाई देशों पर बेजा तरीके से एशियन प्रीमियम शुल्क लगाया जाता है, जो कीमतों को बढ़ा देता है, जबकि अमेरिका और यूरोप के कई देशों से एशियन प्रीमियम शुल्क नहीं वसूला जाता। उन्होंने बताया कि इसे हटाने के लिए भारत ने चीन, जापान सहित कई देशों के साथ दबाव बनाया है।
We are asking for abolition of Asian premium. Naturally, that leads to a, for a club. We are talking to the major consuming countries of Asian subcontinent. It's China, Japan, Korea, India, and India is pursuing. But every sovereign country have their own engagement. But I think India is successful on this initiative. There is a emerging consensus why we should give premium, more premium.
देश में तेल की कीमतों में हाल के महीनों में काफी बढ़ोतरी हो गई है और 4 नवंबर से ईरान पर अमेरिका के प्रतिबंधों के अमल में आने के बाद स्थिति के और खराब होने की आशंका जताई जा रही है। हालाँकि सोमवार को ही प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी से मुलाकात के बाद प्रमुख तेल उत्पादक देश सऊदी अरब ने भारत को पर्याप्त तेल की आपूर्ति बहाल रखने का वायदा किया था। पंचानन मिश्रा, Rajya Sabha TV.
सरकार 2030 तक जीरो हंगर के लक्ष्य पाने के लिए चरणबद्ध तरीके से काम कर रही है, जिसके मायने है कि किसी को भोजन की अनुपलब्धता के चलते भूखा न रहना पड़े। कृषि मंत्री राधा मोहन सिंह ने विश्व खाद्य दिवस के मौके पर आयोजित एक सम्मेलन में कल ये बात कही।
मंगलवार को विश्व खाद्य दिवस के मौके पर दिल्ली में दो दिवसीय कृषि स्टार्टअप और उद्यमिता सम्मेलन की शुरुआत हुई, जिसका मकसद कृषि के क्षेत्र में उन्नत किस्मों के साथ साथ तकनीक को बढ़ावा देना है। केंद्रीय कृषि और किसान कल्याण मंत्री राधा मोहन सिंह ने इस सम्मेलन का उद्घाटन किया। इस मौके पर उन्होंने कहा कि बीते सालों में देश में खाद्यान्न उत्पादन में काफी इजाफा हुआ है और विश्व खाद्य दिवस का मकसद साल 2030 तक जीरो हंगर के लक्ष्य को हासिल करना है।
निश्चित रूप से हम कह सकते हैं कि आप सबके मेहनत के कारण जो पूरे दुनिया के लिए आज चुनौती है, उसका न सिर्फ सामना हम करने के रास्ते पर हैं, बल्कि उस पर विजय प्राप्त करने के रास्ते पर भी बढ़ चले। और परिणाम भी सामने कि पिछले साढ़े चार वर्षों में भारतीय कृषि ने लगातार उल्लेखनीय प्रगति की।
आयोजन का मकसद युवाओं में कृषि के प्रति लगाव और संभावित संभावनाओं को उजागर करना भी है। लिहाजा सम्मेलन में एग्रीकल्चर स्टार्टअप से जुड़े स्टॉल भी लगाए गए हैं। इसमें से ज्यादातर स्टार्टअप खान पान के पुराने तौर तरीकों को बढ़ावा दे रहे हैं ताकि किसानों को भी फायदा मिले और भरपूर पोषण भी हासिल हो सके।
हम बोलते रहते हैं कि अगर तुम्हें सिल्वर मेडल मिल रहा है तो गोल्ड मेडल मिल सकती है ये खाने से, इतना परफॉर्मेंस फूड्स है। That's why we are bringing out with performance fruits. आप जो भी खाते हैं, इडली खाते हैं, डोसा खाते हैं, रोटी खाते हैं या खिचड़ी, कुछ भी खा सकते हैं, वो मिलेट्स के साथ खाइए, मिलेट्स के साथ बनाइए और खाइए। और उसका आपका बॉडी का performance, let it be acidity हो या हाइपरटेंशन हो या diabetes, all of them can be managed very well with this foods.
सम्मेलन के दौरान कई सत्रों का आयोजन किया जाएगा, जिसमें कई कृषि वैज्ञानिक, एग्रीटेरियन समेत वरिष्ठ लोग देश में कृषि में बेहतर मुनाफे पर चर्चा करेंगे। नवविक्रम सिंह, Rajya Sabha TV.
राज्यसभा के उपसभापति हरिवंश ने कहा है कि वैश्विक सहयोग से ही जलवायु परिवर्तन से निपटा जा सकता है। वो जिनेवा में आईपीयू की एक सौ उनतालीसवीं असेंबली में बोल रहे थे। उपसभापति ने कहा कि जलवायु परिवर्तन के खिलाफ वैश्विक कार्य योजना बनाने और उसे लागू करने में प्रभावी तरीके से योगदान के लिए प्रतिबद्ध है। उन्होंने कहा कि विकासशील देशों के विकास में जलवायु परिवर्तन सबसे बड़ी चुनौती है और ये खाने पीने की चीजों और पानी की उपलब्धता पर सबसे बड़ा खतरा है। उन्होंने कहा कि भारत स्वच्छ ऊर्जा को बढ़ावा दे रहा है और इसके तहत 2022 तक सूर्य और हवा से 175 गीगावाट ऊर्जा उत्पादन का लक्ष्य है।
We are of the opinion that the promotion of global well-being requires institutionalizing the concept of one world through partnerships based on solidarity, equity and sharing. India believes that the benefits of international fair and free trade and investment must be shared widely enough and that there is a need to better enable to people to seize the opportunities and benefits of economic globalization. In this direction, the WTO plays an important role by bringing stability and predictability to the multilateral trading system.
Ireland की लेखिका एना बर्न्स को उनकी किताब मिल्कमैन के लिए प्रतिष्ठित मैन बुकर प्राइज से सम्मानित किया गया है। सबसे प्रतिष्ठित अंग्रेजी भाषा साहित्यिक पुरस्कार जीतने वाली एना बर्न्स उत्तरी आयरलैंड की पहली महिला लेखिका बन गई हैं। उनचास साल के इतिहास में बर्न्स ने यह पुरस्कार जीतने वाली सत्रहवीं महिला हैं। सत्रहवीं वहीं 2013 के बाद मैन बुकर पुरस्कार किसी महिला लेखिका को मिला है। बेलफास्ट में जन्मी और ईस्ट ससेक्स में रहने वाली छप्पन साल की बर्न्स इससे पहले दो किताबें लिख चुकी हैं। इन किताबों के नाम हैं नो बोन्स और लिटिल कंस्ट्रक्शंस। 2002 में ऑरेंज प्राइज में फिक्शन के लिए शॉर्टलिस्टेड भी वो हो चुकी हैं।
प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने कल एशियाई खेलों के पदक विजेताओं से मुलाकात करके उन्हें सम्मानित किया। इस मौके पर प्रधानमंत्री ने खुशी जताते हुए कहा कि इन खिलाड़ियों की सफलता के पीछे उनकी मानसिक मजबूती बड़ा कारण रही। प्रधानमंत्री ने वैश्विक स्तर पर भारत की प्रतिष्ठा बढ़ाने में योगदान के लिए खिलाड़ियों को बधाई दी। भारत ने जकार्ता में हुए एशियाई पैरा खेलों में कुल बहत्तर पदक जीते, जिनमें पंद्रह स्वर्ण, चौबीस रजत और तैंतीस कांस्य शामिल हैं। डेनमार्क ओपन बैडमिंटन टूर्नामेंट में साइना नेहवाल महिला सिंगल्स के दूसरे दौर में पहुँच गई हैं। साइना ने हांगकांग की शेयुंग नगान को हराया, जबकि पीवी सिंधु टूर्नामेंट से बाहर हो गई हैं। सिंधु को अमेरिका की बीवेन झांग ने हराया। पुरुष एकल में श्रीकांत किदाम्बी ने पहले दौर में डेनमार्क के हैंस क्रिश्चियन सोलबर्ग विटनगस को हराया। समीर वर्मा ने पहले दौर में शियुकी को इक्कीस सत्रह, इक्कीस अट्ठारह से मात दी। दुनिया भर में आज अंतर्राष्ट्रीय गरीबी उन्मूलन दिवस मनाया जा रहा है। इसका मुख्य उद्देश्य विश्व समुदाय में गरीबी दूर करने के लिए किए जा रहे प्रयासों के संबंध में जागरूकता बढ़ाना है। संयुक्त राष्ट्र ने उन्नीस सौ बयानवे में हर साल 17 अक्टूबर को गरीबी उन्मूलन दिवस के रूप में मनाने की घोषणा की थी। उपराष्ट्रपति एम वेंकैया नायडू ने अंतर्राष्ट्रीय गरीबी उन्मूलन दिवस के अवसर पर इस दिशा में निजी और सामुदायिक प्रयासों को तेज और सघन करने का संकल्प लेने के लिए कहा है। उन्होंने लोगों से गरीबी उन्मूलन की दिशा में हो रहे सरकारी और गैर सरकारी प्रयासों से जूझने, जुड़ने की भी अपील की। देश भर में दुर्गा पूजा का त्योहार पूरी आस्था और विश्वास के साथ मनाया जा रहा है। इस मौके पर लोग मंदिरों और पंडालों में देवी के दर्शन कर रहे हैं। आप एक एक साथ तीन तस्वीरें टीवी स्क्रीन पर देख पा रहे हैं। ये तीन तस्वीरें हैं दिल्ली, कोलकाता और मुंबई की, जहाँ मंदिरों में पूजा अर्चना के लिए भक्तों का सैलाब उमड़ रहा है। नवरात्रि के आठवें दिन महागौरी की पूजा की जाती है। महागौरी माँ दुर्गा का आठवां रूप है। और बात करेंगे खास शख्सियत की। जानी मानी अभिनेत्री स्मिता पाटिल की आज जयंती है। उन्होंने अपने अदाकारी से सिनेमा जगत में खास पहचान बनाई। कलात्मक फिल्मों में अपनी अदाकारी का जौहर दिखाकर स्मिता पाटिल ने फिल्मी दुनिया में अपना सिक्का जमाया। उनकी फिल्म भूमिका, मंथन, चक्र, शक्ति, निशांत और नमक हलाल आज भी यादगार हैं। बॉलीवुड में योगदान के लिए उन्हें पद्मश्री से नवाजा गया। उन्नीस सौ छियासी को मुंबई में उनका निधन हुआ था। उनकी मौत के बाद उन्नीस सौ अट्ठासी में उनकी फिल्म वारिस प्रदर्शित हुई, जो उनके सिने करियर की महत्वपूर्ण फिल्मों में से एक है।
बदल गई मैं तो एक नजर में, बदल गई मैं तो एक नजर में, बलम जी तुमसे मिला के अखियाँ तुम्हारे बिन जीना लगे घर में। गुलशन बनी गलियाँ सभी फूल बन गई, कलियाँ सभी गुलशन बनी, गलियाँ सभी फूल बन गई, कलियाँ सभी।
लगता है मेरा सेहरा तैयार हो गया, हम सोचते ही रह गए और प्यार हो।
और इसी के साथ फिलहाल सुबह नौ बजे की खबरों में मेरे साथ इतना ही। ब्रेक के बाद विशेष में देखिए सिक्किम दुनिया का पहला जैविक राज्य। नमस्कार।